नमस्कार, सुस्वागतम साथियों। तो आप सभी का स्वागत है आप सभी के अपने चैनल RBSE induce classes में। देखिए साथियों, हम साइंस में चैप्टर नंबर 6 चल रहे हैं, जो कि है आपकी रासायनिक अभिक्रियाएं एवं उत्प्रेरक। ठीक है दोस्तों, और उसमें हमने पिछले वीडियो तक मतलब लेक्चर नंबर 5 में हमने जो है वो आपका अपचयन या ऑक्सीकरण या अपचयन जो है वो क्या होता है उसके बारे में हमने पढ़ा था। उसके ऊपर पूरा जो है एक बड़ा सा टॉपिक है, लेकिन उसको हमने शॉर्ट में कैसे पढ़ा था, ठीक है दोस्तों, तो उसके बारे में जो है हमने पिछले वीडियो में डिस्कस किया है। यदि आप में से किसी ने उस वीडियो को नहीं देख रखा है तो जो है वो जाकर उस वीडियो को देख सकते हो। ठीक है दोस्तों, और एक खास बात जो मैं आपको पिछले वीडियो में बताना भूल गया, यदि आप में से किसी ने भी पिछले वीडियो देखा है तो जो मैंने आपको ये अंतर बताए थे ना, जिस तरीके से मैंने आपको याद कराया था, वो जो आपको सारणी बताई थी ना, वो ही सारणी जो है आपको यदि एग्जाम में पूछ लिया जाए कि ऑक्सीकरण या अपचयन में क्या अंतर है, तो वही सारणी जो है आपको उस सवाल में बनानी है। ठीक है, तो इस इस तरीके से हम देखने जाए तो एक तरीके से आपका यह ऑक्सीकरण व अपचयन में क्या अंतर है उसके ऊपर हमने सवाल इसको डिस्कस किया है। ठीक है दोस्तों, तो उस वीडियो तक जो है हमने अच्छे से कर लिया है। अब आज जो है हम एक नया टॉपिक लेंगे, रेडॉक्स अभिक्रिया। ठीक है, यह भी ऑक्सीकरण व अपचयन के ऊपर ही है और साथ ही साथ ऑक्सीकरण व अपचयन के सवाल जो है ना किस तरीके के होते हैं उन सवालों को भी डिस्कस करेंगे और उसके बाद हम डिस्कस कर लेंगे आज इस चैप्टर का लास्ट टॉपिक उत्प्रेरक। ठीक है दोस्तों, तो चलिए दोस्तों अब हम स्टार्ट करते हैं। देखिए साथियों, अब हम बात करते हैं रेडॉक्स अभिक्रिया की। रेडॉक्स अभिक्रिया जो है वो होती क्या है इसके बारे में हम समझते हैं। तो जब रेडॉक्स अभिक्रिया को हम समझने जाए तो देखिए इसकी डेफिनेशन क्या है उसको सबसे पहले हम समझेंगे। तो ऐसी अभिक्रियाएं जिसमें एक पदार्थ का क्या होता है ऑक्सीकरण तथा दूसरे पदार्थ का अपचयन होता है, उसे हम रेडॉक्स अभिक्रियाएं कहते हैं। ठीक है, ये तो जो होगी डेफिनेशन आपको याद करने की जो है ये आपको याद करके लिखनी है, लेकिन हम इसको समझते हैं आखिर क्या होता क्या है। देखिए आपने ऑक्सीकरण समझा है, ठीक है, ऑक्सीकरण क्या होता है इसके विभिन्न आधारों को आपने समझा, आपने अपचयन को भी समझा कि अपचयन क्या होता है और उसके विभिन्न आधारों के आधार पर जो है ना अलग अलग बेस के आधार पर जो है वो अपचयन क्या होता है उसको भी जो है आपने समझा। ठीक है, अब एक कोई अभिक्रिया ऐसी भी होगी जिसमें एक पदार्थ का ऑक्सीकरण भी होगा और दूसरे पदार्थ का अपचयन भी होगा। जैसे कि देखिए आपका ये जिंक है, ठीक है, अब इस जिंक में हुआ क्या कि इस जिंक में जो है ना क्या जुड़ गया, SO4, ठीक है, सल्फेट जुड़ गया। क्या जुड़ गया, सल्फेट। और SO4 जो है वो क्या है, ऋणात्मक तत्व है। क्या है, ऋणात्मक तत्व। अब ऋणात्मक तत्व के आधार पर हमने ऑक्सीकरण को क्या समझा कि यदि ऋणात्मक तत्व जो है क्या होता है किसी अभिक्रिया में जो सॉरी किसी पदार्थ में जुड़ता है ना तो उसका क्या होता है, ऑक्सीकरण होता है। ये जो आपको पता होगा, यदि कोई ऋणात्मक तत्व किसी पदार्थ में जुड़ता है तो उसका क्या होता है, ऑक्सीकरण होता है। तो यहाँ पर जो है वो जिंक क्या क्या हुआ है, ऑक्सीकरण, ऑक्सीकरण, ठीक है। देखिए दोस्तों जिंक क्या हो गया, ऑक्सीकरण। अब यहाँ पर जो है वो कॉपर सल्फेट है, ठीक है, क्या है यह, कॉपर सल्फेट। अब इसे कॉपर सल्फेट से यहाँ पर क्या बन रहा है, सीधा सा कॉपर बन रहा है। कॉपर सल्फेट से क्या बन गया, कॉपर। तो यहाँ पर क्या हुआ है, ऋणात्मक तत्वों के आधार पर हम समझे, जैसे कि SO4 आपका क्या ऋणात्मक तत्व है। अब इसके आधार पर हम समझे ना तो होता क्या कि जब ऋणात्मक तत्व का किसी दूसरे तत्व से जो है या फिर ऋणात्मक तत्व का निष्कासन होता है तो उस कंडीशन में अपचयन होता है। तो यहाँ पर जो है वो क्या हुआ है, अपचयन, ठीक है, यहाँ पर क्या हो गया है, अपचयन। तो देखिए दोस्तों इस अभिक्रिया में एक पदार्थ का ऑक्सीकरण भी हुआ और दूसरे पदार्थ का अपचयन भी हुआ, मतलब इसमें ऑक्सीकरण अपचयन दोनों हो रही है। तो ऐसे अभिक्रिया जिसमें ऑक्सीकरण और अपचयन दोनों हो उसे हम रेडॉक्स अभिक्रिया कहते हैं। ये जो है सिंपल सी आपकी बात है। लेकिन इन सबसे पहले आप सिर्फ इस अभिक्रिया को देखिए, zinc plus copper sulphate plus zinc sulphate plus copper, ठीक है। अब यहाँ से जो है ना ये आपको देख के पता लग जाना चाहिए कि ये कौन सी अभिक्रिया है, विस्थापन अभिक्रिया। अब इस विस्थापन अभिक्रिया में जिंक जो है वो कॉपर को अपने स्थान से जो विस्थापित करता है, मतलब कॉपर को अपने घर से विस्थापित कर रहा है, ठीक है दोस्तों। अब इसको कैसे पता लगाओगे कि अब इसमें क्या होता है, आपको पता है कि जिंक जो है ज़्यादा शक्तिशाली इसलिए तो कॉपर को विस्थापित किया है ना। तो आप कैसे पता लगाओगे, इसके लिए मैंने आपको बेस्ट ट्रिक बता, बता जो है वो बताया कि है लेक्चर नंबर 4 में, जो कि क्या थी कि आपका काशीनाथ का मंगू जो है वो आलू जब फीके पकाता है, अब कुछ होगा आगे और, ठीक है। ये जो है आपकी ट्रिक थी, उस ट्रिक से हमने पूरी सक्रियता श्रेणी को जो है वो याद किया था और ये जो है आपके यहाँ पर खूब काम आने वाली है। तो यदि आपने वो वीडियो नहीं देख रखा है तो प्लीज़ मैं आपको रिकमेंड करता हूँ आप जाकर देख लीजिए, ठीक है दोस्तों। तो यह है पूरी आपकी रेडॉक्स अभिक्रिया। एक बार वापस हम पढ़ते हैं कि ऐसे अभिक्रिया जिसमें ऑक्सीकरण और अपचयन दोनों हो उन्हें हम रेडॉक्स अभिक्रिया कहते हैं, ठीक है। ये आपकी रेडॉक्स अभिक्रिया हो गई, ठीक है। क्या बोला, यही तो जो है आपकी सिंपल सी बात है। अब इसके बाद जो है ना आपको दो छोटे छोटे प्रश्न जो है कभी कभार पूछ लिए जाते हैं। क्या है कि एक तो है आपका अपछायक और एक है आपका ऑक्सीकारक। अब यदि आप इनको पढ़ोगे नहीं ना तो कहीं ना कहीं कंफ्यूज हो जाओगे कि यार मैंने तो ऑक्सीकरण व अपचयन पढ़ा था, ये अपछायक व ऑक्सीकारक क्या होता है। तो देखिए दोस्तों सिंपल सी बात है, ऐसा पदार्थ, देखिए क्या है, ऐसा पदार्थ जो किसी रासायनिक अभिक्रिया में इलेक्ट्रॉन को त्यागता है वह क्या कहलाएगा, आपका अपछायक कहलाएगा। मतलब किसी रासायनिक अभिक्रिया में इलेक्ट्रॉन को त्यागने वाले, क्या इलेक्ट्रॉन को त्यागने वाले पदार्थ को हम क्या कहेंगे, अपचायक। जैसे कि आपका ये हो गया सोडियम, ठीक है। अब यहाँ से क्या बना है, Na plus plus electron. अब इससे सोडियम ने जो है वो इलेक्ट्रॉन को त्याग लिया, मतलब यहाँ पर सोडियम जो है वो क्या है, एक अपचायक है। तो इस तरीके से जो है आपको अपचायक याद रखना है कि किसी रासायनिक अभिक्रिया में या फिर ऐसा पदार्थ जो इलेक्ट्रॉन को त्यागता है उसे हम क्या कहलाते हैं, उसे हम क्या कहते हैं, अपचायक कहते हैं। और ऑक्सीकारक जो है वो क्या होता है कि ऐसा पदार्थ जो किसी रासायनिक अभिक्रिया में इलेक्ट्रॉन को क्या करता है, ग्रहण करता है, ठीक है दोस्तों। क्या होता है, ऐसा पदार्थ जो किसी रासायनिक अभिक्रिया में इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करता है उसे हम अपक्षायक सॉरी ऑक्सीकारक जो है वो कहते हैं, ठीक है। जैसे कि हम बात करें क्लोरीन की, ठीक है। अब क्लोरीन ने एक इलेक्ट्रॉन को ग्रहण किया और यहाँ से जो है वो क्या बन गया, सी एल माइनस। तो सिंपल सी बात है कि इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करने वाले पदार्थ जो है वो क्या कहलाते हैं, ऑक्सीकारक कहलाते हैं, और इलेक्ट्रॉन को त्यागने वाले पदार्थ जो है वो अपचायक कहलाते हैं। ये जो सिंपल सी बात है, इनको जो है आपको याद रखना है, ठीक है दोस्तों। अब हम थोड़ा आगे बढ़ते हैं और इसके बाद लेते हैं अगला टॉपिक। अब अगला टॉपिक ऐसा है जिसको आपने लेक्चर सॉरी जो आपका चैप्टर नंबर फाइव है उसमें पढ़ रखा है, जो कि क्या है, उदासीनीकरण अभिक्रिया। अब ये उदासीनीकरण अभिक्रिया क्या है, ठीक है, उससे जो है बनने वाला, देखिए उदासीन उदासीनीकरण अभि अभिक्रिया से क्या बनता है, लवण और जल। और उसके बाद लवण जो है वो आपका उदासीन लवण कौन सा होता है, प्रबल अम्लीय लवण कौन सा होता है, क्षारीय लवण कौन सा होता है, यह सब जो है वो आपने lecture number sorry chapter number five पर दैनिक जीवन रसायन में जो है वो पढ़ पढ़ रखा है, ठीक है दोस्तों। लेकिन फिर भी एक बार जो मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ। देखिए उदासीनीकरण जो है, उदासीनीकरण अभिक्रिया ये होती क्या है कि जब प्रबल अम्ल, जो प्रबल अम्ल कौन सा प्रबल अम्ल, ठीक है, जब प्रबल अम्ल और प्रबल क्षार, ठीक है, प्रबल अम्ल और प्रबल क्षार जो है वो आपस में जो है वो क्या करते हैं, क्रिया करते हैं ना, तो वो क्रिया करके जो है वो क्या बनाते हैं, लवण प्लस जल बनाते हैं। और इस अभिक्रिया को जो है हम क्या कहते हैं, उदासीनीकरण अभिक्रिया कहते हैं, ठीक है दोस्तों। और लवण की परिभाषा क्या होती है कि जब प्रबल अम्ल और प्रबल क्षार या फिर अम्ल और क्षार जब आपस में क्रिया करते हैं तो जल के अतिरिक्त एक और उत्पाद बनता है, उसे हम जो है क्या कहते हैं, लवण कहते हैं। अब उदासीन, और जो आपका उदासीन लवण कौन, कौन सा होगा, जिसमें आपका शक्तिशाली अम्ल भी शक्तिशाली होगा और आपका क्षार भी शक्तिशाली होगा। अम्ल लेवल कौन सा होगा, जिसमें अम्ल शक्तिशाली और क्षार जो है वो कमजोर होगा। मैंने इसी तरीके से जो है उस लेक्चर में भी आपको पता बता रखा है। क्षारीय लवण कौन सा होगा, जिसमें अम्ल तो जो है वो कमजोर होगा और क्षार जो है वो क्या होगा, आपका शक्तिशाली, ठीक है। मतलब जो ज़्यादा शक्तिशाली होगा, जैसे कि आपका प्रबल, जैसे कि क्षारीय लवण है, ठीक है। अब क्षारीय लवण है मतलब क्षार जो है वो ज़्यादा शक्तिशाली होगा, तो ऑब्वियस सी बात है कि जो अम्ल है वो थोड़ा कमजोर होगा, ठीक है। इस तरीके से जो है आपको पूरा पढ़ा रखा है, आप जो है इसको पढ़ लीजिए और फिर भी समझ में नहीं आए तो lecture number sorry chapter number five को जो है वो आप एक बार पढ़ लेना, ठीक है दोस्तों। तो यह है आपका उदासीनीकरण अभिक्रिया, ठीक है। अब ये जो है आपका यहाँ तक लगभग कंप्लीट हो गया है। अब इसके बाद आपका एक और टॉपिक है जो कि कौन सा है, आपका उत्प्रेरक। अब उत्प्रेरक मैंने आपको स्टार्ट में जब लेक्चर स्टार्ट हुआ था तब मैंने आपको बताया था कि उत्प्रेरक क्या होता है। देखिए सिंपल सी भाषा में समझिए कि आप कोई तीन दोस्त हो, ठीक है, और उन तीन दोस्तों में दो दोस्त सीधे हैं और एक थोड़ा चालाक पड़ता है। तो वो क्या कहता है, चालाक दोस्त कि उन जो अगले दो दोस्त हैं ना उनमें क्या करा जाता है, झगड़ा। अब झगड़ा कैसे कराया जाता है, मिर्ची लगा के, वो आप सभी को पता ही है, ठीक है। तो वो तीसरा दोस्त जो है उन दो दोस्तों के बीच में झगड़ा कराता है। अब अब जो वो अगले दो दोस्त जो है वो आपस में झगड़ा करते हैं, तो जो भी है लगता है, मरते हैं, पीटते, जो भी कुछ होता है वो उन दोनों दो दोस्तों के बीच में होता है। तीसरे वाले दोस्त जो चालाक दोस्त है उसको कोई होता नहीं है। कहने का मतलब यह है कि उत्प्रेरक भी जो है ना उस चालाक दोस्त की तरह काम करता है। उत्प्रेरक जो है ना क्या कराता है, कोई भी अभिक्रिया जो है, कोई भी दो अभिकारक है उनके बीच में अभिक्रिया जो है उसको तेज भी फटाफट मतलब तीव्र गति से भी कराता है और मंद गति से भी कराता है। कुछ कुछ दोस्त जो है वो अच्छे भी होते हैं कि यदि दो दोस्तों के बीच में झगड़ा हो रहा होता है तो उसको जो है शांत करा लेते हैं। मतलब ऐसे पदार्थ जो किसी रासायनिक अभिक्रिया में भाग लिए बिना उस अभिक्रिया को जो है वो प्रभावित करते हैं, अर्थात उस अभिक्रिया को तीव्र या मंद बना लेते हैं, उनको हम उत्प्रेरक कहते हैं, ठीक है। अब उत्प्रेरक की डेफिनेशन क्या होती है, एग्जैक्ट डेफिनेशन क्या होती है, किस तरीके से लिखते हैं, इसके कौन कौन से भाग होते हैं, इसके गुण क्या होते हैं, इसकी विशेषता क्या होते हैं, उन सब के बारे में जो है अब हम पढ़ते हैं, ठीक है दोस्तों। तो चलिए अब हम उत्प्रेरक को पढ़ते हैं कि उत्प्रेरक होता क्या है। देखिए उत्प्रेरक की परिभाषा क्या है उसको देखते हैं। वे पदार्थ जो रासायनिक अभिक्रिया के वेग को परिवर्तित कर देते हैं परंतु स्वयं अपरिवर्तित रहते हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं, उत्प्रेरक कहते हैं या उत्प्रेरक कहलाते हैं, ठीक है। क्या करेंगे, रासायनिक अभिक्रिया के वेग जो होगा ना उसको परिवर्तित करेंगे, मतलब या तो बढ़ा देंगे या घटा देंगे, उन्हें हम क्या कहते हैं, उत्प्रेरक कहते हैं, ठीक है दोस्तों। और तथा इस जो घटना होती है ना वो घटना क्या कहलाती है, उत्प्रेरण कहलाती है। मतलब किसी उत्प्रेरक द्वारा किसी रासायनिक अभिक्रिया के वेग को परिवर्तित करने की जो घटना है ना उसे हम उत्प्रेरण कहते हैं, ठीक है। बात जो आपको समझ में आ रही होगी कि उत्प्रेरक जो है वो होता क्या है। आप जो है तीन दोस्तों के बीच में एक चालाक दोस्त के दोस्त का जो एग्जाम्पल है उसको आप याद रख सकते हो। इसका बेस्ट एग्जाम्पल देखिए क्या है कि calcium sorry potassium chloride sorry K C L O three जो है ना, अब K C L O three का जब हमने मैंगनीज डाइऑक्साइड MnO2 का हम क्या बोलते हैं, मैंगनीज डाइऑक्साइड को उपस्थिति में हम गर्म करते हैं ना, अब यहाँ पर जो मैंगनीज डाइऑक्साइड जो है ना ये क्या है आपका एक उत्प्रेरक है, ठीक है। अब इस उत्प्रेरक को जो है ना हमने यहाँ पर रख दिया, तो इससे क्या होगा कि यह KClO3 जो है ना वो आराम से फटाफट जो है वो KCl पोटेशियम क्लोराइड और ऑक्सीजन में जो है वो टूट जाता है। अब यदि हम यहाँ पर MnO2 मैंगनीज डाइऑक्साइड का उपयोग नहीं करेंगे ना तो होगा क्या कि यह जो KClO3 है ना वो KCl और जो O2 है उसमें धीमी गति से क्या होगा, टूटेगा। लेकिन जब हमने इस उत्प्रेरक का उपयोग किया तो यह जो है क्रिया फटाफट होने होने लगी। जैसे कि हम बात करें हम बात करें जैसे कि वनस्पति तेलों की, ठीक है, जैसे कि वनस्पति वनस्पति तेल, वनस्पति तेल, वनस्पति तेल में जब हम हाइड्रोजन मिलाकर इसको जो है ना निकल की उपस्थिति में, निकल उत्प्रेरक की उपस्थिति में जो है वो क्या करते हैं, मिलाते हैं ना, तो हमें जो है वो क्या मिलता है, वनस्पति, वनस्पति घी। ठीक है दोस्तों, क्या मिलता है, वनस्पति घी। तो ये भी जो इसका बेस्ट एग्जांपल है। यदि आपको ये याद रख सकते हैं तो आप ये याद रख सकते हो कि वनस्पति तेल प्लस हाइड्रोजन को जो है हम निकल की उपस्थिति में इनकी क्रिया कराते हैं तो जो है हमें वनस्पति घी मिलता है। तो यह भी जो है वो उत्प्रेरक का एक अच्छा सा उदाहरण है। ठीक है दोस्तों, तो यह है आपका उत्प्रेरक। अब इस उत्प्रेरक के भी जो है ना प्रकार है, बहुत सारे जो है वो प्रकार है। उन प्रकारों के आधार जो है ना, जिस तरीके से हमने ऑक्सीकरण व अपचयन के आधार रखे थे उसी तरीके से उत्प्रेरण के भी आधार है। मेनली जो है वो दो आधार है। ठीक है, कौन सा आधार है? सबसे पहला आधार है अवस्था के आधार पर, मतलब अवस्था के आधार पर जो है वो उत्प्रेरक जो है वो कितने प्रकार के होते हैं। और दूसरा आधार है क्रिया के आधार पर, मतलब क्रिया के आधार पर जो उत्प्रेरक होंगे ना वो कितने प्रकार के होंगे। तो सबसे पहले हम पढ़ते हैं अवस्था के आधार पर उत्प्रेरक। ठीक है, कि अवस्था के आधार पर उत्प्रेरक कौन कौन से होंगे। तो अवस्था के आधार पर उत्प्रेरक की हम बात करें तो अवस्था के आधार पर उत्प्रेरक जो है वो दो होते हैं। पहला उत्प्रेरक होता है समांगी उत्प्रेरक और दूसरा होता है विषमांगी उत्प्रेरक। ठीक है दोस्तों, दो तरीके के जो है वो उत्प्रेरक होते हैं। अब हम बात करते हैं सबसे पहले तरीके की, जो कि कौन सा है, समांगी उत्प्रेरक। अब समांगी उत्प्रेरक में सिंपल सी बात है ना कि जो आपका अभिकारक होगा, उत्पाद होगा और साथ ही साथ जो आपका उत्प्रेरक होगा वो तीनों जो है ना एक ही भौतिक अवस्था में होंगे, मतलब जिनकी भौतिक अवस्था एक ही होगी। यदि तीनों ठोस अवस्था में है तो तीनों ठोस अवस्था में होंगे, यदि कोई एक गैस अवस्था में है तो तीनों गैस अवस्था में होंगे, और यदि कोई एक द्रव अवस्था या फिर जलीय अवस्था दोनों लगभग एक ही होती है उसमें है तो तीनों जो है वो उसी में होंगे। जैसे कि ये एग्जाम्पल देखिए क्या है, C H three C W C H three, क्या है, C H three C W C H three, ये कौन सी अवस्था में, लिक्विड। ठीक है, इसमें जब हमने हाइड्रो एच टू ओ जल को मिला लिया, ये भी कौन सी अवस्था में, लिक्विड। ठीक है, इसको कौन से उत्प्रेरक, एच सी एल उत्प्रेरक लिया, और ये भी कौन सी अवस्था में है, एक्वस, मतलब ये भी लगभग जलीय अवस्था में है। ठीक है, अब ये इससे हमको क्या मिला, C H three C W H aqueous. ठीक है, साथ ही साथ सी एच थ्री ओ एस, ये भी किसमें है, एक्वस। मतलब यहाँ पर सभी जो है ना अभिकारक की बात करें, चाहे चाहे उत्पाद की बात को या फिर हम बात करें उत्प्रेरक की, तीनों जो है वो एक ही भौतिक अवस्था में है। तो जब किसी रासायनिक अभिक्रिया में अभिकारक, उत्प्रेरक और उत्पाद तीनों एक ही भौतिक अवस्था में हो तो उससे हम जो है वो समांगी उत्प्रेरक कहते हैं। ठीक है, और जो ये घटना होती है ना वो कौन सी घटना कहलाएंगी, समांगी उत्प्रेरण। ठीक है, इस घटना, ये घटना कौन सी कहलाती है, उत्प्रेरण कहलाती है। अब उत्प्रेरण का प्रकार कौन सा, समांगी है ना, तो हम हम इसको कहेंगे समांगी उत्प्रेरण। अब यदि दूसरा है विषमांगी, तो विषमांगी उत्प्रेरण में देखिए यदि कोई अभिक्रिया विषमांगी हो रही है तो उसको हम क्या बोलेंगे, विषमांगी उत्प्रेरण, सिंपल सी बात है। तो देखिए क्या है, यदि किसी रासायनिक अभिक्रिया में, इसमें इसका उल्टा है जस्ट, कि जब रासायनिक अभिक्रिया में जो है वो उत्प्रेरक की भौतिक अवस्था जो है क्या होगी, अलग अलग होगी ना। देखिए भौतिक अवस्था जब अलग अलग होगी ना तो हम जो है क्या कहेंगे कि यहाँ पर जो अभिक्रिया हो रही है, यहाँ पर जो अभिक्रिया है या फिर यहाँ पर जो उत्प्रेरक है वो कौन सा है, विषमांगी उत्प्रेरक है। और ये घटना क्या कहलाएंगी, विषमांगी उत्प्रेरण। जैसे कि देखिए नाइट्रोजन, ये आपकी गैसीय अवस्था में है, हाइड्रोजन भी गैसीय अवस्था में है, इन दोनों को जब हम मिलाते हैं किसकी, फेरस की उपस्थिति में। फेरस मतलब उत, आपका उत्प्रेरण लिखते हैं, लेकिन जो वो जो है कौन सी अवस्था में होता है, ठोस, सॉलिड मतलब ठोस अवस्था में होता है। और यहाँ पर यहाँ से जो है आपका उत्पाद भी जो है गैस अवस्था में बनता है, लेकिन आपका उत्प्रेरक जो है वो अलग अवस्था में हो गया। अब यदि कोई भी एक आपका अलग अवस्था में है, इसका मतलब जो है हम बोल सकते हैं, क्या बोल सकते हैं कि यह उत्प्रेरक जो है वो कौन सा है, विषमांगी उत्प्रेरक है। और यह घटना कौन सी कहलाएगी, विषमांगी उत्प्रेरण। ठीक है, सिंपल सी बात है। अब यह है आपका पहला अवस्था के आधार पर समांगी और विषमांगी, इस तरीके से जो आपको याद रखना ये सारणी जो है। ठीक है, अब ये अब यदि आपको पूछ ले कि समांगी और विषमांगी उत्प्रेरण में अंतर क्या है, तो ये जो है आप लिख सकते हो, साथ साथ एक एग्जाम्पल भी लिख सकते हो। तो दो आप लिखोगे तो एक या दो नंबर में आएगा ये, तो ये जो है आपने लिख लिया। अब हम दूसरे तरीके की बात करते हैं, दूसरे आधार की। तो दूसरा आधार जो है आपका कौन सा है, क्रिया के आधार पर। कौन सा आधार है दूसरा, क्रिया। क्रिया मतलब अभी किस तरीके से वो क्रिया होती है उसके आधार पर हम जो है बांटते हैं। तो उसके आधार पर हमने चार भागों में बांट रखा है। सबसे पहला भाग धनात्मक, दूसरा भाग ऋणात्मक, तीसरा भाग है स्वतः और चौथा भाग है जैव। इन सभी को जो है आप नामों से ही इनकी परिभाषा जो है आप याद रख सकते हो। धनात्मक मतलब बढ़ना, धनात्मक मतलब ये होता है ना पॉजिटिव। हम जैसे कि आपको बोल लिया कि मैं तो प्लस में चल रहा, प्लस में मतलब आप जो है वो नुकसान में नहीं हो, आप जो है प्लस में चल रहे हो, आप जो है आपको लाभ ही हो रहा है। तो धनात्मक का मतलब होता है बढ़ना। तो यहाँ पर भी यही है कि रासायनिक अभिक्रिया को बढ़ाने वाले जो उत्प्रेरक होंगे ना, ऐसे उत्प्रेरक जो रासायनिक अभिक्रिया को बढ़ाएंगे उन्हें हम क्या कहते हैं, धनात्मक उत्प्रेरक कहते हैं। आप सिंपल सी परिभाषा में लिख सकते हो कि ऐसे उत्प्रेरक जो किसी रासायनिक अभिक्रिया को बढ़ाते हैं उन्हें हम धनात्मक उत्प्रेरक कहते हैं। और इसका बेस्ट एग्जाम्पल जो है ये आपने लिखा था ना, के सी एल के के सी एल ओ थ्री को मैंगनीज डाइऑक्साइड की उपस्थिति में जो है आप गर्म करोगे तो K C L plus O two जो है वो बन जाएगा। ठीक है दोस्तों, ये जो इसका बेस्ट एग्जाम्पल है। धनात्मक मतलब बढ़ना, तो ऋणात्मक मतलब क्या हो गया, घटना। तो ऋणात्मक उत्प्रेरक कौन से होंगे, ऐसे ऐसे, ऐसे उत्प्रेरक जो किसी रासायनिक अभिक्रिया के वेग को जो है वो घटा देते हैं उन्हें हम क्या कहेंगे, ऋणात्मक उत्प्रेरक कहते हैं। जैसे कि देखिए आपका एच टू ओ टू, अभी एच टू ओ टू क्या होता है, आप लिख सकते हो हाइड्रोजन पेरोक्साइड। ठीक है, मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ हाइड्रोजन, हाइड्रोजन पेरोक्साइड, पेरोक्साइड। ठीक है, ये हाइड्रोजन जो है आपका पेरोक्साइड, एच टू ओ टू को हम बोलते हैं हाइड्रोजन पेरोक्साइड। तो जब हम हाइड्रोजन पेरोक्साइड को जो है उसमें ग्लिसरीन हम डाल लेते हैं ना हाइड्रोजन पेरोक्साइड से इसमें, तो जो है वो जल और ओ टू में जो है वो धीरे धीरे कन्वर्ट होता है। देखिए दोस्तों, हाइड्रोजन पेरोक्साइड की एक विशेषता होती है कि यदि हम इसको खुला छोड़ देंगे ना तो होगा क्या कि यह ऑटोमेटिकली जो है वो जल में चेंज हो जाता है फटाफट। लेकिन इसको जल में चेंज होने की दर को जो है रोकने के लिए हम इसमें क्या डाल लेते हैं, ग्लिसरॉल। क्या डाल लेते हैं, ग्लिसरॉल। अब ये ग्लिसरॉल क्या करता है, इसकी जो रासायनिक अभिक्रिया जो है उसको मंद कर देता है, इसका वेग जो है उसको कम कर देता है, जिससे यह हाइड्रोजन पेरोक्साइड जल में जो है वो धीमी गति से चेंज होता है या फिर होता ही नहीं। ठीक है, तो यह है आपका ऋणात्मक उत्प्रेरक। इसके बाद आपका आ गया स्वतः उत्प्रेरक। स्वतः मतलब अपने आप, स्वतः का मतलब ये होता है ना अपने आप। तो होता क्या है कि कोई आपकी रासायनिक अभिक्रिया हुई, मान लो यही जो है आपकी रासायनिक अभिक्रिया हुई। अब इस रासायनिक अभिक्रिया में कोई एक उत्पाद बना, मान लो जो है आपका K C L potassium chloride जो है उत्पाद बना। अब ये पोटेशियम क्लोराइड को पता नहीं अचानक से क्या हो गया कि यह जो है वो उत्प्रेरक का काम करने लगा। मतलब जैसे ही देखिए पहले तो क्या है, जो के सी एल ओ थ्री है ना, उससे जो है वो आपका के सी एल ओ थ्री से जो है आपका के सी एल बन नहीं रहा था, लेकिन जैसे थोड़ा सा बना तो के सी एल क्या किया, के सी एल पता नहीं कहाँ से जज्बा जो जोश जज्बा कहाँ से आ गया, तो उसने जो है ना फटाफट इस अभिक्रिया को करना स्टार्ट कर दिया। मतलब ऐसी रासायनिक अभिक्रिया, ठीक है, यदि किसी देखिए बोला है यहाँ पर कि रासायनिक अभिक्रिया में बना उत्पाद जो है ना वो स्वयं ही उत्प्रेरक का काम करने लगता है, ठीक है। जैसे कि के सी एल ओ टू से ओ थ्री से जो है के सी एल थोड़ा सा के सी एल बन गया ना, अब ये के सी एल जो है ना वो क्या करने लगा, उत्प्रेरक का काम ये खुद ही करने लगा, किसी दूसरे उत्प्रेरक की जरूरत नहीं है। इसने बोला कि मैं दूसरों को क्यों मंगाऊँ, मेरे अंदर यदि ताकत है तो। तो यहाँ पर जो है यदि किसी रासायनिक अभिक्रिया में बना उत्पाद स्वयं ही उत्प्रेरक का काम करता है तो उसे हम जो है अर्थात अभिक्रिया के वेग को बढ़ा देता है तो उसे हम स्वतः उत्प्रेरक कहते हैं। सिंपल सी बात है ना, याद रख सकते हो कि किसी रासायनिक अभिक्रिया में बना उत्पाद स्वतः ही उत्प्रेरण का काम करने लगता है और अर्थात मतलब उस अभिक्रिया के वेग को बढ़ाने लगता है तो उससे हम क्या कहते हैं, स्वतः उत्प्रेरक कहते हैं। ठीक है दोस्तों, तो यह है आपका तीसरा। देखिए सब जो है नाम से यहाँ पे स्पष्ट हो रहा है। अब चौथा भी जो है नाम से स्पष्ट होगा, क्या है, जैव उत्प्रेरक। जैव का मतलब जीव, सिंपल सी बात है, जैव का मतलब जीव, जीव प्राणी, जीव का मतलब प्राणी। तो जितने भी जैसे कि प्राणी में सब कुछ आएगा, विज्ञान की भाषा में प्राणी मतलब मानव आ गए, जीव जंतु सब कुछ आ गए प्राणी में। तो जैव उत्प्रेरक क्या होता है, जो प्राणियों में काम आता है। जैसे कि देखिए जैव रासायनिक अभिक्रिया की गति को बढ़ाने वाले पदार्थ जो पदार्थ जो काम में लिए जाते हैं उन्हें हम जैव उत्प्रेरक कहते हैं। देखिए जितनी भी जैव रासायनिक अभिक्रिया होती है ना, जैव रासायनिक अभिक्रिया को मैं आपको समझाता हूँ। जैसे कि आपका खाना है, अब उसको खाने को पचाने के लिए भी जो है आपके शरीर में जो है बहुत सारी क्रिया होगी। देखिए खाने में जैसे कि बहुत से होते हैं, ऐसे ही समझ लीजिए कि आपने खा ली चीनी, अब चीनी जो है ना आपके शरीर के अंदर जाएगी ना, तो चीनी जो है ना किस रूप में होती है, जो शर्करा होती है ना वो आपके शरीर में ग्लूकोज, माल्टोज, सुक्रोज इन सब के रूप में होती है। तो इन जो माल्टोज और सुक्रोज होते हैं ना उनको जो है ना तोड़ तोड़ा जाता है किसमें, ग्लूकोज में। जब आपको जो ऊर्जा होती है ना, जब आप कोई काम करते हो ना, उस काम की आवश्यकता होती है ना, तो माल्टोज या सुक्रोज को ग्लूकोज में तोड़ा जाता है। तो उन ग्लूकोज में तोड़ने के लिए किसी ना किसी की तो आवश्यकता हो गई ना, तो किसी ना किसी जो है हमारे भगवान ने हमारे शरीर के अंदर किसी न किसी को जो है वो उत्प्रेरक के रूप में बना के भेजा है, ठीक है। तो होता क्या है, जैसे कि हमारे शरीर की बात करें तो एक माल्टोज है। माल्टोज क्या होता है, एक तरह की शर्करा है ये, मतलब एक तरीके से ऐसा मान लो कि चीनी है। तो जब हमें शरीर की शरीर में ऊर्जा की आवश्यकता होती है तो ये माल्टोज जो है वो माल्टेज नामक माल्टेज नामक एक क्या होता है, उत्प्रेरक होता है, उसकी उपस्थिति में किस में चेंज हो जाता है, ग्लूकोज में। अब जब ग्लूकोज में चेंज हो गया ना तो शरीर को अपने आप ही जो है वो शक्ति मिलनी स्टार्ट हो जाती है। इसका बेस्ट एग्जाम्पल मैं आपको बताता हूँ। आपने कई बार सुना होगा कि मुझे तो कमजोरी आ गई या फिर किसी को कमजोरी आ गई है, इसलिए डॉक्टर जो है उसको ग्लूकोज का इंजेक्शन दे रहा है या फिर ग्लूकोज का जो है वो बाटला चढ़ा रहा है, ठीक है। तो ये होता क्या है, ग्लूकोज मतलब एक तरीके की ऊर्जा ही तो है ना, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पर भी जो है वो यही हो रही है कि माल्टोज जो है ना वो किसमें, माल्टेज की उपस्थिति में ग्लूकोज में चेंज हो जाता है। ग्लूकोज एक तरीके की ऊर्जा ही है जिससे हम काम करते हैं। तो जैव रासायनिक अभिक्रिया में जो पदार्थ काम में लिए जाते हैं उन्हें हम जैव उत्प्रेरक कहते हैं। ये तो जो मैं मैंने आपको छोटी सी आपको जो बायो है ना, जीव विज्ञान, उसकी छोटी सी जानकारी दे दी थी ताकि आपको जीव विज्ञान पढ़ने में भी थोड़ा बहुत इंटरेस्ट आता रहे। वैसे आप टेंशन ना लीजिए, हम जो है बहुत जल्दी इसके बाद थोड़ा बहुत थोड़े बहुत और चैप्टर उसको कर लेंगे और उसके बाद जल्दी हम जो है वो जैव रासायनिक जो आपका वो पार्ट है उसको भी जो हम कंप्लीट करेंगे, ठीक है दोस्तों। तो यह है आपका उत्प्रेरक वाला भाग। उत्प्रेरक क्या होता है ये आपने समझा। उत्प्रेरक के प्रकार है दो, अवस्था के आधार पर दो प्रकार, समांगी विषमांगी, क्रिया के आधार पर चार प्रकार, धनात्मक ऋणात्मक स्वतः और जैव, धनात्मक ऋणात्मक स्वतः और जैव। बस इस तरीके से जो है आपको याद रखने हैं, ठीक है दोस्तों। अब इसके बाद छोटे छोटे और भी है, जैसे कि आपका आगे उत्प्रेरक वर्धक। देखिए आप जो नाम से समझिए ना, उत्प्रेरक वर्धक, ठीक है। अब ये क्या होता है, उत्प्रेरक विष, विष का मतलब जहर होता है, वर्धक का मतलब बढ़ाना होता है। इनके नाम से जो आप स्पष्ट हो जाओगे। इसके बाद हम पढ़ेंगे, इन दोनों के बाद हम पढ़ेंगे कि जो उत्प्रेरक होते हैं उसकी गुण या फिर उसकी विशेषता जो है वो क्या होती है, उन सब के बारे में पढ़ेंगे। इसके बाद जो है हमारा चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो पहले जो है हम उसको पढ़ लेते हैं, उसके बाद जो भी आपके डाउट हो गए तो वो आप पूछ सकते हो, हम जो है उसकी सॉल्यूशन जरूर कराने की कोशिश करेंगे, ठीक है दोस्तों। तो चलिए अब हम और आगे डिस्कस करते हैं। चलो तो साथियों अब हम पढ़ते हैं उत्प्रेरक वर्धक और उत्प्रेरक विष। अब देखिए दोस्तों, आपने उत्प्रेरक पढ़ा। उत्प्रेरक क्या होता है, देखिए दो दोस्त है, तीन दोस्त है, उसमें दो दोस्त अच्छे हैं मतलब सीधे हैं, और तीसरा दोस्त क्या है, चालाक। अब वो चालाक दोस्त चाहे तो उन दोनों दोस्तों के बीच में क्या करा सकता है, झगड़ा करा सकता है, या फिर चाहे तो उन दोनों के बीच में जो झगड़ा है उसको कम करा सकता है। वो चालाक दोस्त के पास जो है वो इतनी शक्ति है, उस चालाक दोस्त को हम क्या कहते हैं, उत्प्रेरक। अब इसमें उत्प्रेरक वर्धक के उत्प्रेरक विष में क्या होता है कि जो तीसरा चालाक दोस्त है ना, उसको भी कंट्रोल करने वाला जो है ना कुछ एक चौथा आ जाता है। समझ गए बात आप? जैसे कि आप ऐसे समझ लीजिए एक चालाक दोस्त है, उस चालाक दोस्त को कंट्रोल करने के लिए एक चौथा आ गया। अब वो चाहे तो उस चालाक दोस्त जो उत्प्रेरक है उसको जो है उसकी क्रियाशीलता को, उत्प्रेरक की क्रियाशीलता को बढ़ा सकता है। मतलब उस उत्प्रेरक को इस तीसरे दोस्त को इतना उकसा सकता है कि वो उन दोनों के बीच में ज़्यादा झगड़ा करा ले। और चाहे तो वो चौथा दोस्त उस तीसरे जो चालाक दोस्त है उसको इतना मतलब संभाला सकता है, उतना मतलब समझा सकता है कि वो उन दोनों के बीच में झगड़ा जो है वो और भी कम करा सकता है। तो ठीक इसी तरीके से उत्प्रेरक वर्धक और उत्प्रेरक विष काम करते हैं। मतलब उत्प्रेरक वर्धक का सिंपल सा मतलब ये हो गया कि ऐसे पदार्थ जो उत्प्रेरक की क्रियाशीलता को बढ़ाएंगे, ठीक है। जो उत्प्रेरक जो है पहले 10 सेकंड में काम कर रहा था ना, अब उत्प्रेरक वर्धक डालने पर वो उत्प्रेरक जो है अब 5 सेकंड में काम जो है वो निपटा देगा। बात जो है आप समझ रहे हो, ठीक है। तो ऐसे वे पदार्थ, देखिए वे पदार्थ जो अभिक्रिया मिश्रण में उत्प्रेरक के साथ मिलाने पर उत्प्रेरक की क्रियाशीलता में वृद्धि हो जाती है, ठीक है। जैसे कि ये ऐसे समझिए कि ये पदार्थ जो है ना, पदार्थ जो है वो अभिक्रिया मिश्रण में उत्प्रेरक के साथ मिलाने पर उत्प्रेरक की जो क्रियाशीलता है उसमें वृद्धि हो जाती है, इससे हम कहते हैं उत्प्रेरक वर्धक कहते हैं, ठीक है। मतलब ये ऐसे पदार्थ होंगे जिनको हम जो है ना उस अभिक्रिया मिश्रण में डालेंगे, किसके साथ, उत्प्रेरक के साथ, तो उस उत्प्रेरक की अभिक्रिया, जो उत्प्रेरक की क्रियाशीलता है उसमें वृद्धि हो जाएगी और जो है अभिक्रिया फटाफट होगी, तो इसको जो हम क्या कहते हैं, उत्प्रेरक वर्धक कहते हैं। इसका बेस्ट एग्जाम्पल है, आप जो नाइट्रोजन है उसको जब हाइड्रोजन के साथ क्रिया कराते हो ना तो हमें आवश्यकता होती है फेरस की। किसकी आवश्यकता होती है, फेरस की। लेकिन इस फेरस के साथ हमने डाल लिया एमओ, एमओ मतलब मॉलीब्डेनम, ठीक है, मॉलीब्डेनम का जो है हमने डाल लिया, तो इससे जो है इस फेरस की क्रियाशीलता बढ़ गई। मतलब ये जो फेरस है ना, ये लोहा जो है ना, इनको और भी फटाफट अभिक्रिया कराएगा और और भी फटाफट जो है आपका अमोनिया बन जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो ये जो है आपका उत्प्रेरक वर्धक, मतलब उत्प्रेरक की क्रियाशीलता को बढ़ाने वाला पदार्थ। इसके बाद आता है उत्प्रेरक विष। उत्प्रेरक विष मतलब उत्प्रेरक की क्रियाशीलता को जो है वो कम करने वाले पदार्थ। तो देखिए, वे पदार्थ जिन्हें अभिक्रिया मिश्रण में मिलाने पर उत्प्रेरक की क्रियाशीलता जो है वो कम हो जाती है, उन्हें हम उत्प्रेरक विष कहते हैं, ठीक है। ऐसे पदार्थ जिनको हम यदि रासायनिक अभिक्रिया में उत्प्रेरक के साथ मिलाएंगे ना, तो उत्प्रेरक की क्रियाशीलता जो है वो कम हो जाएगी, उन्हें हम उत्प्रेरक विष कहेंगे। जैसे कि देखिए आपका यही देख लीजिए, यदि नाइट्रोजन और हाइड्रोजन की क्रिया सेम क्रिया है, अब इसमें जो है हमने फेरस के साथ किसको बना लिया, सीओ को, ठीक है। सीओ को जो है ना, ये सीओ जो है ना कुछ इस तरीके से है, कोबाल्ट है ये, ठीक है। ये क्या है आपका कोबाल्ट। तो हमने फेरस के साथ कोबाल्ट को जो है जब मिला लिया तो हुआ क्या कि इस फेरस की क्रियाशीलता और भी कम हो गई। तो जो है ना यह पहले 10 सेकंड में जो होती थी ना, अब यह अभिक्रिया जो है वो कब होगी, 12 सेकंड में, ठीक है। मतलब इसकी क्रियाशीलता जो है वो कम कर दी इस फेरस की। अब यदि हमने कोबाल्ट को नहीं डाला होता तो ये 10 सेकंड में हो जाती ना, लेकिन कोबाल्ट को डाल लिया, इसका मतलब ये 12 सेकंड में होगी, ठीक है दोस्तों। तो इस तरीके से जो है इस उत्प्रेरक व्यवधान को, उत्प्रेरक विष को हमें समझना है, आपको याद रखना है। और थोड़ा क्या समझना है वो मैं, मैंने आपको बता दिया है, बस आपको याद ये दोनों जो लाइन जो है रखनी है, आप आराम से रख सकते हो, ठीक है। अब जो है हम इस चैप्टर का सबसे लास्ट पार्ट, सबसे लास्ट भाग जो है पढ़ते हैं, जो कि क्या है कि जो उत्प्रेरक होते हैं ना, उनके गुण जो है वो क्या होते हैं, उत्प्रेरक की जो विशेषता है वो क्या होती है, उनको जो है हम पढ़ लेते हैं। तो पहली विशेषता देखिए, जो मैंने आपको उत्प्रेरक में पढ़-, पढ़ाया है ना, वही जो है अब यहाँ पे आपको लिखना है कि उत्प्रेरक जो है वो केवल रासायनिक अभिक्रिया जो है ना क्या करते हैं, उसको वेग में परिवर्तन करने के लिए उत्तरदायी होते हैं। सिर्फ रासायनिक, रासायनिक जो अभिक्रिया होगी उसके वेग में परिवर्तित करेंगे, उसके वेग में परिवर्तन करेंगे, या तो कम करेंगे या ज़्यादा करेंगे, बाकी किसी के लिए ये उत्तरदायी होता नहीं। ऐसा नहीं होता कि इसको डालने से जो है वो अभिक्रिया का कलर बदल जाएगा या कुछ होगा, इसके लिए कुछ नहीं है, सिर्फ वेग में परिवर्तन होगा। पहला गुण तो ये हो गया। दूसरा गुण जो है ना क्या है कि हमें मतलब ऐसा नहीं है कि जैसे कि किसी अभिक्रिया में जो है हमें उत्प्रेरक चाहिए, जैसे कि यहाँ पे फेरस ही चाहिए तो फेरस जो है ये दो एक दो किलो डाल लिए, ऐसे नहीं है। हम जो है ना सूक्ष्म मात्रा छोटा सा मान लो कि 10 ग्राम, 20 ग्राम या 50 ग्राम तक जो है थोड़ा सा डाल सकते हैं, ठीक है। सूक्ष्म मात्रा, सूक्ष्म मात्रा जो है इसमें पर्याप्त होती है। अभिक्रिया मिश्रण में उत्प्रेरक की जो सूक्ष्म मात्रा की उपस्थिति जो है वो पर्याप्त होती है। सूक्ष्म मात्राएं जो है डाली जाती है, ज़्यादा मात्रा डालने से कोई मतलब है नहीं, ठीक है। अब है तीसरा गुण क्या है इसका कि प्रत्येक अभिक्रिया के लिए, देखिए ये खा, सबसे खास बात है, जितनी भी अलग अलग अभिक्रिया होती है ना, उन सभी अलग अलग अभिक्रिया के लिए उत्प्रेरक भी जो है वो अलग अलग होते हैं। ऐसा नहीं है कि एक उत्प्रेरक है लोहा तो उस लोहे को हम सब जगह डालते रहेंगे और उत्प्रेरक का काम करेगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है। सभी अलग अलग अभिक्रियाओं के लिए जो है वो आपके उत्प्रेरक जो है वो अलग अलग होते हैं। इसलिए यही बोला है, देखिए प्रत्येक अभिक्रिया के लिए एक विशिष्ट, विशिष्ट मतलब प्रत्येक अभिक्रिया के लिए सिर्फ एक ही उत्प्रेरक जो है वो होता है, ठीक है। अब है चौथा गुण, उत्प्रेरक अभिक्रिया को प्रारंभ नहीं करता। देखिए ये सबसे खास बात है, उत्प्रेरक जो है ना वो अभिक्रिया को स्टार्ट नहीं करता है। जो अभिक्रिया स्टार्ट हो गई है ना उसके वेग को बढ़ाता है या घटाता है। कभी भी अभिक्रिया को स्टार्ट नहीं करेगा, मतलब गाड़ी को कभी भी स्टार्ट नहीं करेगा। एक बार गाड़ी चल गई तो उसको कम करेगा उसका, या फिर उसको गाड़ी को ज़्यादा भगाएगा। मतलब कहने का मतलब गाड़ी को कभी स्टार्ट ये नहीं करता है। सिंपल से ये है, उत्प्रेरक अभिक्रिया को प्रारंभ नहीं करता है, केवल उसके वेग को बढ़ाता है। इस तरीके से जो है आपको याद रखना है। इसके बाद ये सबसे अच्छा पॉइंट है आपका पांचवा पॉइंट क्या है कि जो उत्क्रमणीय अभिक्रिया होती है ना, उत्क्रमणीय अभिक्रिया में अग्र और पश्च दोनों दिशाओं के लिए या दोनों अभिक्रियाओं के लिए जो है ना वो दोनों अभिक्रियाओं के वेग को यह उत्प्रेरक जो है प्रभावित करता है समान रूप से। वो भी जितना प्रभावित अग्र दिशा के लिए करता है उतना ही प्रभावित पश्च दिशा के लिए करेगा, ठीक है। जैसे कि देखिए ए प्लस बी से आपका क्या बनता है सी प्लस डी, और सी प्लस डी से ए प्लस बी बनता है। यही आपकी उत्क्रमणीय अभिक्रिया है। अब ए प्लस बी को जितना यह आपका मान लो कि फेवस है, जितना ए प्लस बी को फेवस प्रभावित करेगा उतना ही सी प्लस डी को फेवस प्रभावित करेगा। तो यही जो है आपका यहाँ पे बोला हुआ है कि उत्क्रमणीय अभिक्रिया में उत्प्रेरक जो है ना वो अग्र एवं प्रतिप, प्रतिप मतलब पश्च, दोनों अभिक्रियाओं के वेग को समान रूप से प्रभावित करता है। और लास्ट है उत्प्रेरक एक निश्चित ताप पर ही अत्यधिक क्रियाशील होते हैं। देखिए उत्प्रेरक में जो है ना एक ताप कुछ लगाना पड़ता है, और जो एक निश्चित ताप को सभी सभी उत्प्रेरक के लिए अलग अलग होता है, तो उस निश्चित ताप पर उत्प्रेरक जो है वो अत्यधिक क्रियाशील होते हैं। तो ऐसा नहीं है कि कोई भी ताप लगा लिया तो वो क्रियाशील होंगे, एक उनका भी एक निश्चित ताप होता है, ठीक है दोस्तों। जैसे कि अलग अलग इंसान की भूख जो है वो अलग अलग होती है, ठीक इसी तरीके से अलग अलग जो उत्प्रेरक होते हैं ना उनको ताप को ग्रहण करने के, ताप को खाने की भूख जो है वो अलग अलग होती है, ठीक है। तो यह है आपके उत्प्रेरक के गुण। पहला गुण है कि क्या है कि यह सिर्फ वेग को बढ़ाने के लिए उत्तरदायी है। दूसरा गुण क्या है कि उत्प्रेरक की सूक्ष्म मात्रा ही, सूक्ष्म जो मात्रा है वो ही पर्याप्त है। तीसरा गुण यह है कि अलग अलग अभिक्रियाओं के अलग अलग उत्प्रेरक होते हैं। चौथा गुण क्या है कि उत्प्रेरक जो है ना अभिक्रिया को कभी स्टार्ट नहीं करेगा, उसके वेग को बढ़ाया बढ़ाएगा या घटाएगा। चौथा गुण। और पांचवा गुण यह है कि उत्क्रमणीय अभिक्रियाओं में जो है वो अग्र और पश्च दोनों दिशा में समान रूप से उत्प्रेरक जो है प्रभावित करता है। और छठा गुण यह है कि यह एक उत्प्रेरक एक निश्चित ताप पर ही अत्यधिक क्रियाशील होते हैं। ठीक है, तो इस होते हैं के साथ ही जो है आपका ये चैप्टर चैप्टर नंबर 6 जो है वो समाप्त होता है। ठीक है दोस्तों, तो उम्मीद है कि आपको ये पूरा चैप्टर समझ में आ गया होगा। अब आपको काम क्या करना है कि इस चैप्टर के पिछले वाले, इस चैप्टर के जो टेक्सचुअल क्वेश्चन है ना, पाठ्य पुस्तक के जितने भी सवाल है ना, जो आपके प्रश्न है ना, उनको हल करना है। यदि कोई प्रश्न पर डाउट आ जाए ना, तो उस डाउट को सवाल नंबर के साथ आप लिख सकते हो कि ये सवाल जो है हमें समझ में नहीं आया है, इसका सॉल्यूशन आप कराने की कोशिश कीजिए। तो हम जो है उसको चाहे 2 मिनट का वीडियो बने या 5 मिनट का बने, हम जो है आपको कराने की कोशिश करेंगे। ठीक है दोस्तों, तो तब तक के लिए आपको क्या करना है, यदि समझ में आ गया है तो लाइक बटन को दबाना है, साथ ही साथ अपने दोस्तों को शेयर करते रहिए। दोस्तों मैं आपको वापस कहता हूँ, आप जो है हमारा भी हौसला बढ़ाते रहिए ताकि हम जो है और भी अच्छे अच्छे वीडियो जो है और टाइम टू टाइम जो है वो कंप्लीट कराते रहे। एक बार जो है हम अच्छे प्लेटफॉर्म पर पहुँच गए तो उसके बाद जो है हम लाइव क्लास भी लगानी स्टार्ट कर लेंगे, जिससे जो है आपका रेगुलेशन जो है वो अच्छे से हो जाएगा। और यदि इस साल नहीं हुआ तो अगले साल जो है आपके जो आपके छोटे भाई आने वाले उनको तो जो है वो अच्छे से फ़ायदा मिलता रहेगा। ठीक है दोस्तों, तो तब तक के लिए आप पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए और बने रहिए RBSE induce classes के साथ। ठीक है दोस्तों, थैंक यू।